नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुमंत और आज हम पढ़ेंगे प्रिंसिपल ऑफ सब्सिडिरिटी के बारे में। ये जो प्रिंसिपल है ये आपके लिए रिलेवेंट है जी एस टू के लिए, एस ए के लिए और जी एस फोर में आपसे सवाल पूछे जा सकते हैं। जो प्रिंसिपल ऑफ सब्सिडिरिटी है इसका मतलब ये होता है कि मान लीजिए कि एक गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट में काम होते हैं, तो जो काम सबसे लोएस्ट लेवल पे हो सकता है वो काम उसी लेवल पे होना चाहिए। मतलब कि जो काम पंचायत कर सकती है उस काम को राज्य सरकार को नहीं करना चाहिए, उस काम को केंद्र सरकार को नहीं करना चाहिए। सिमिलरली जो काम राज्य सरकार कर सकती है वो काम इसे ही करना चाहिए, इसे केंद्र को नहीं देना चाहिए। बस में आती है। तो इसे अगर साधारण भाषा में कहें तो a central authority should not exercise functions which can be carried out efficiently by immediate और लोकल लेवल। बस में आती है। हाँ, भले ही लोकल अथॉरिटी करे, मगर जो अपर अथॉरिटी है वो उसे कोऑर्डिनेट कर सकती है, उसको सपोर्ट कर सकती है। ठीक है, फायदा क्या होगा? ये जो प्रिंसिपल ऑफ सब्सिडिरिटी है ये इंश्योर करता है कि जो डिसीजन है वो जनता के नज़दीक लिए जा सके, जितना नज़दीक हो सके उतना। ठीक है ना। फॉर एग्जांपल, जो काम पंचायत कर सकती है जितने अच्छे से, वो काम राज्य नहीं कर सकती। जैसे कि आप देख लो, मान लो कि आपको पहचानना है एक गांव में जो गरीब हैं उनको, तो गांव के गरीब को पहचानने का काम जो पंचायत है ये अच्छे से कर सकती है, है ना, क्योंकि इसे पता है उस गांव के सारे व्यक्तियों के बारे में कि कौन व्यक्ति के पास कितनी दौलत है, कितनी ज़मीन है, है ना। सेम काम अगर आप राज्य सरकार को दे दो, क्या ऐसे कर पाएगी? नहीं जी। मगर हाँ, ये काम पंचायत करेगा, मगर इसे कोऑर्डिनेट कर सकता है राज्य, है ना। अलग अलग पंचायतों को वो काम दे सकता है, इन्हें जो रिसोर्सेज है जैसे कि टैबलेट वगैरह हो गया, आ, कौन सा गोली नहीं, वो जो जिस पे लिखते हैं वो पैड वाला, तो वो सब दे सकते हैं ना डाटा फीड वगैरह करने के लिए। तो राज्य सरकार उसको कोऑर्डिनेट कर सकती है, उन्हें सपोर्ट कर सकती है। ठीक है, एक बात और, जो चेक्स हैं वो मेड जैसे कि वहाँ पर लगाए जा सकते हैं। फॉर एग्जांपल, जो पंचायत हैं इस लेवल पर काम करने से जो करप्शन होता है ना काफ़ी कम हो जाता है, क्योंकि जनता की वहाँ पर निगरानी होती है। बस में आती है। तो जो प्रिंसिपल ऑफ सब्सिडिरिटी क्या होती है? प्रिंसिपल ऑफ सब्सिडिरिटी का मतलब ये है कि जो सेंट्रल अथॉरिटी है it should not exercise functions which can be carried out efficiently by a local level government और अ लोअर लेवल गवर्नमेंट। अब इसका फायदा क्या है? अभी आपको मैंने बताया। सबसे पहली बात कि काम में इफिशियंसी आती है, ठीक है, इसमें जो इफेक्टिवनेस है वो आती है, करप्शन बहुत कम रहता है, प्लस जो इंक्लूजन एंड एक्सक्लूजन एरर है वो काफ़ी कम हो जाता है। बस में आती है, मतलब कि मान लो कि हमें पहचानना है P D S, public distribution system, मतलब कि जो होता है ना राशन कार्ड वगैरह, इसके लिए जो बेनिफिशरी हैं हमें इसकी पहचान करनी है। तो इसकी पहचान जो पंचायत अच्छे से कर पाएगा, उन्हें सब पता है कि कौन सा गरीब है कौन सा अमीर है, है ना। जो काम है उसमें पब्लिक का पार्टिसिपेशन ज़्यादा होगा, क्योंकि उसमें उसकी ही जो जैसे कि जो होता है ना, उनका ही जो इंटरेस्ट है वो निहित होगा। फॉर एग्जांपल मान लो कि जो वार्ड कमिश्नर है वो बनवा रहा है, कोई काम करवा रहा है मोहल्ले में, है ना, तो जो लोग हैं उसमें इन्वॉल्व होंगे। जो रोड बन रही है, जो गले में रोड़े बिछ रहे हैं, उसे क्वालिटी कैसी है, समझ रहे हो, तो जो क्वालिटी है उस पर कंट्रोल रहेगा, अच्छे से काम हो रहा है या नहीं, क्योंकि रोड आपकी ही तो बन रही है, आपके गेट पे बन रही है या आपकी गली बन रही है, है ना। अब गली में लाइट है या नहीं, ये सब काम कौन कर सकता है? सब काम पंचायत अच्छे से कर सकते हैं। It promote self reliance, आप राज्य पर निर्भर नहीं रहेंगे, पंचायत ही आपका काम कर देगा, ठीक है। अब चूंकि काम आपके मोहल्ले में हो रहा है, आपके द्वारा हो रहा है, तो जो ऑनरशिप है वो ज़्यादा होगी। चूंकि पब्लिक पार्टिसिपेशन से हो रहा है, इसी कारण से वो जो प्रोजेक्ट है ना उसके सक्सेसफुल होने के चांस काफ़ी अच्छे होते हैं। चूंकि करप्शन कम है, इसीलिए वहाँ पर वहाँ पर इकोनॉमिक एफिशिएंसी आएगी, है ना, काम अच्छे से होगा। बेटर नॉलेज ऑफ प्रॉब्लम्स, क्योंकि पंचायत को समस्याएं पता होती हैं, किस मोहल्ले में किस गली में कौन, जैसे कहाँ पर नाली नहीं है, कहाँ पर बल्ब नहीं है, कहाँ पर क्या नहीं है, कहाँ पर स्कूल नहीं है, कहाँ पर मेडिकल नहीं है, समझ रहे हो। जो आइडियाज़ हैं मोहल्ले वालों के उनको भी इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, ठीक है। सेम काम हो सकता है राज्य स्तर पर। फॉर एग्जाम्पल अलग अलग राज्यों में अलग अलग ज़रूरतें होती हैं। केरला में एजुकेशन बढ़िया है, हो सकता है कि यहाँ पर हेल्थ की ज़रूरत हो। Bihar में एजुकेशन भी नहीं है और हेल्थ भी नहीं है, तो यहाँ पर दोनों की ज़रूरत है, है ना। तो अलग अलग राज्य की ज़रूरतें अलग अलग है। केरला एजुकेशन पे कम खर्चा करेगा, हेल्थ पे ज़्यादा खर्चा करेगा, क्योंकि वहाँ की पॉपुलेशन थोड़ी सी ओल्ड होती जा रही है धीरे धीरे। Bihar में एजुकेशन पर भी और हेल्थ पर दोनों पर खर्चा करने की ज़रूरत है। प्रिंसिपल ऑफ सब्सिडिरिटी के कारण जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना अच्छे से डिवाइड होती है। लोकल गवर्नमेंट को कौन सा काम करना है ये पूरी तरह से रैशनली और रियलिस्टिकली डिवाइड की जाती है। दूसरी गवर्नमेंट का उसमें कोई हस्तक्षेप नहीं होता, क्योंकि सब बातें पहले से पता होती हैं, कोऑर्डिनेशन अच्छे से होता है, डिसीजन से लिया जाता है, जो पॉलिसी मेकिंग होती है वो अच्छे से होती है, इसको इसका इम्प्लीमेंटेशन भी अच्छे से होता है, ठीक।
क्यों ज़रूरत है इंडिया में प्रिंसिपल ऑफ सब्सिडियरी की? प्रिंसिपल ऑफ सब्सिडियरी की ज़रूरत वहाँ होती है जहाँ पर जो देश है, जो एरिया है, वो उसका साइज़ बड़ा हो। इतना बड़ा देश को शासन करना मुश्किल होता है दोस्तों। इसके लिए हमारे कंट्री में फेडरल गवर्नमेंट जैसे कि लाया गया है। यहाँ पर जैसे कि हम लोग हमारे यहाँ है गवर्नमेंट, हमारे यहाँ तीन लेयर पर है। एक हमारे यहाँ केंद्र है, दूसरा हमारे यहाँ राज्य है, तीसरा हमारे यहाँ पंचायत है। तो जो ज्योग्राफिकल एक्सपेंस है काफ़ी बड़ा है, नीड्स अलग अलग हैं, डाइवर्स हैं, कम्युनिटीज़ अलग अलग हैं हमारे यहाँ, सबकी समस्याएं अलग अलग हैं, उसको सबसे अच्छे से एड्रेस कर सकते हैं लोकल लेवल पर ही। ठीक है, इस प्रिंसिपल ऑफ सब्सिडियरिटी को इम्प्लीमेंट करने के लिए सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट लाया गया था, जिसके अंतर्गत जो पंचायत था, जो पंचायत है ना, इनको संवैधानिक दर्जा दिया गया था। जो इलेवेंथ शेड्यूल है इसको ऐड किया गया था। दोस्तों इसमें जो सब्जेक्ट्स हैं वो मेंशन्ड हैं कि कौन कौन से काम पंचायत के द्वारा किए जाएंगे। जो पार्टिसिपेशन ऑफ कम्युनिटी है वो बढ़ाया गया, जैसे कि हमारे यहाँ होता है ना, जैसे कि वो होता है सोशल ऑडिट होता है, जो ग्राम सभा है ये पार्टिसिपेट करती है, ये उसका ऑडिट करती है। जो ट्रांसफ़र ऑफ फंड होता है वो किया जाता है State फाइनेंस कमीशन द्वारा। ध्यान सुनना, जो पंचायत के चुनाव होते हैं वो राज्य के जो चुनाव आयोग है वो करता है, State इलेक्शन कमीशन करता है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया नहीं करता। बात में आती है। ई सी आई करता है प्रेसिडेंट का, वाइस प्रेसिडेंट का, पार्लियामेंट का और State लेजिस्लेचर का। पंचायत का इलेक्शन State इलेक्शन कमीशन करवाता है। ठीक, हमने देखा कि जो केरला है, कर्नाटका है, एम पी है, वो काफ़ी अच्छे एग्जाम्पल हैं इस प्रिंसिपल और सब्सिडियरी प्रिंसिपल के इंप्लीमेंटेशन के। तो दोस्तों हम ऐसे ही वीडियो लाते रहेंगे छोटे छोटे आपके लिए, जहां पर जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं हमारे polity के, ज्योग्राफी के, ये सबको समझ में आती रहेंगी। ठीक है दोस्तों, मिलता हूँ वहाँ पे। अच्छा लगे तो करना है आपको like, share. Thanks for watching, take care, जय हिंद।